नमस्कार, जड़ों से जड़ों की मुहिम एक व्यक्ती, एक उत्पाद आज एक बहुत रोचक से मोड पर पहुंचा हम जब सब से मिल रहे थे, बात कर रहे थे कि आप किसी एक कम से कम उत्पाद की शपत लें कि आप आजीवन भारती इस्तेमाल करेंगे बहुत खुशी हुई हमें यह देखकर कि हमारा देश कितना आगे बढ़ चुका है हमारे देशवासियों की सोच कहां पहुंच गई हम जो अभी सोच ही रहे हैं, कुछ लोग ऐसे भी हैं हमारे समाज में जो उसको अपनाते हुए हमसे बहुत आगे जा चुके हैं ऐसे ही आज हमारा यहां एक धकोली में एक परिवार से मिलना हुआ पेशे से वकील विशाल गर्ग जी जिनके साथ जब बात्चित हुई तो उनको अपने परिवार के साथ यह बात करनी पड़ी कि अपनी बीवी से पूछना पड़ा अपने बच्चों से पूछना पड़ा कि कोई एक प्रोड़क्ट तो बताओ जो हम स्विदेशी इस्तेमाल नहीं करते हैं अमके घर में हमने भी अपनी टीम के साथ जब सारा दोरा किया हमने उनके टोलेत्रिस हमने उनके जए हुए जाके चेक किया में विशाल जी आपके साथ इस विशे पर बात करना चाहूंगे, पूरे परिवार को हम बदाई देंगे, आप अपने इस स्वदेशी करन के बारे में कोई बात करेंगे? देखिए जब मैं छोटा था स्कूल में था, तब ही उन दिनों स्वदेशी की मुवमेंट शुरू हुई, तो तब से ही मन में यह आया कि भाई, जब हमने सामान खरीदना ही है तो अपने ही देश का खरीदें, बच्पन में ऐसी कहानिया सुनी कि जापान के बच्चे अपने देश की पैंसिल इस्तमाल करते हैं, अपने ही देश का खाते हैं, तो बस वह कहानिया सुनते सुनते मन में यह आता गया, और लगबग पिछले 20-25 सालों से मेरे को लगता है कि हमने कभी सोच समझ के कि हमने यह विदेशी चीज ले के आनी है, यही ब्रैंड की ले के आनी है इसा नहीं किया, और सोच समझ के बल्कि उल्टा हम सिरफ देख के कि अपने देश की कंपनी हो, अपने ही देश का प्रोड़क्त हो, हम यह ले कर आते हैं, बहुत बढ़िया, और जो है, रुचिका जी, आप एक ग्रहनी है, और ग्रहनी का बहुत इंपॉर्टन डोल होता है घर की ग्रोसरीज और आम जो है, हमारी रुटीम की शॉपिंग में, तो आपका स्वदेशी गरन जो है, इनों ने किया या आप इसी सोच के साथ ही इस घर में आई थी, यह बगवान ने संजोगी मिलाया था वैसे हमारा, कि पहले से भी मैं इसी महाल में पली बढ़ी हुई तो वो भी हम मोटिवेट करते हैं और मैं उसका समर्थन करती हूँ, यह वो है हमारा जेल है, बरतन को वाश करने वाला जेल है, यह हैंड वाश है, यह हम किसी ब्रैंड का या किसी कंपनी का नहीं यूज करते हैं, जो यहां के लोकल मैनुफेक्ट्रेर्स हैं, उन से हम लेक कि हम जब जाएं लेने तो स्वदेशी ही यूज करें क्योंकि अगर हम स्वदेशी यूज करेंगे तो तभी मारा देश सुद्रड बनेगा पिछले साल इस मेरी बिटिया का स्कूल में कंपिटिशन था तो पर चांस मैं उस दिन बाहर था शेहर से तो वहां पर मेरे को पता च प्रच्टाज ने बोली कि मेरे को एक घंटा लगा कि मैं जो समान उठाओं वो बहर का बना हुआ जो समान उठाओं चाइना का बना हुआ तो यह चोटी सी बिटिया है लेकिन इसके लिए मैरे को सिरफ दो पैन मिले जो मेड इन इंडिया थे तो मैं सिरफ वही लेक्या कि क प्रदान मंत्री जी का जो एक नारा है आत्मनेरबर भारत का हमको वहां तक पहुंचाने के लिए यही सोच जो है लेकर के जाएगी आप सब इस सोच के बारे में सोचें इसके साथ जुणें और हमारी मुहिम एक व्यक्ति एक उत्पाद का हिस्सा बने भारत माता की जै